Hi friends, welcome back to Burp. आज हम बनाने वाले हैं medu vada. वड़े को बाहर से क्रिस्पी और अंदर से फ्लफी कैसे बनाया जाए उसके इंपॉर्टेंट ट्रिक्स मैं देने वाली हूँ इस वीडियो में। Medu vada बनाने के लिए मैंने एक कप गोटा urad dal लिया है। एक कप urad dal से आप आठ से दस वड़े बना सकते हैं। अब इसमें हम दो टेबलस्पून चावल डालेंगे, कोई भी चावल आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसमें पानी डालकर हम फूलने छोड़ देंगे। कम से कम तीन घंटे हमें छोड़ना है, आप ओवरनाइट भी छोड़ सकते हैं। चार घंटे हो गए हैं और urad dal अच्छे से फूल गया है। अब इसे साफ पानी से अच्छे से धो लेंगे, उसके बाद हम इसे ग्राइंड कर लेंगे। ग्राइंड करने के लिए आप ना के बराबर पानी यूज़ करिए या बिल्कुल थोड़ा सा पानी यूज़ करें। अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक मिलाएंगे, थोड़ा सा हम इसमें हींग मिलाएंगे, इससे डाइजेशन अच्छा रहता है। वन फोर्थ टी स्पून इसमें हम खाने वाला सोडा मिलाएंगे। अब अच्छे से इन सभी को मिक्स कर लेंगे। ये आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी। इसे पीसने के लिए मैंने बहुत ही कम पानी इस्तेमाल किया है, एक से दो टेबलस्पून जैसा आप मिलाएं, उससे ज़्यादा मिलाने से ये पतला हो सकता है। इस वड़े को बनाने के लिए मैं प्याज का इस्तेमाल कर रही हूँ और प्याज जब हम इस बैटर में डालेंगे तो वो थोड़ा सा पानी छोड़ेगा, तो ऑटोमेटिकली ये बैटर थोड़ा सा गीला हो जाएगा। इस तरह से हम बैटर को गोल घुमाएंगे चम्मच की मदद से, इससे एयर अंदर ट्रैप होगा और आपका vada और भी फ्लफी बनेगा। तो ये स्टेप आप ज़रूर से फॉलो करें। तीन से चार मिनट हमें इस तरह से इसे घुमाना है। कभी भी अगर आपको लगा कि बैटर बहुत ज़्यादा गीला हो गया तो आप इसमें थोड़ा सा चावल का आटा मिला सकते हैं। अब हम इस बैटर में ग्रेटेड अदरक डालेंगे। तो दो इंच करीब अदरक मैंने ग्रेट कर लिया है। अब बारीक कटा हुआ प्याज इसमें डालेंगे। प्याज डालने के बाद अगर आप ज़्यादा देर बैटर को छोड़ते हैं तो वो गीला हो सकता है। थोड़ी सी हम कटी हरी मिर्च डालेंगे और थोड़ा सा धनिया पत्ता। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इमीडिएटली इसे छानेंगे। Vada के इस बैटर को आप फ्रिज में एक से दो घंटे स्टोर कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा देर अगर आप इसे स्टोर करते हैं तो ये फर्मेंट हो जाएगा। उसके बाद इसे जब आप छानिएगा तो बहुत सारा तेल सोखेगा। बैटर रेडी है। अब हम रिफाइन ऑयल लेंगे कढ़ाई में छानने के लिए। तो ज़रूरत के हिसाब से आपको तेल लेना है, आप सरसों तेल में भी इसे छान सकते हैं। अब vada को शेप देने के लिए हम पानी से हाथों को अच्छे से गीला कर लेंगे। उसके बाद थोड़ा सा बैटर लेंगे और इस तरह से इसमें छेद कर लेंगे। आप जिस तरह से कंफर्टेबल हो उस तरह से इसे शेप दे सकते हैं। मैं राइट हैंड से ही करती हूँ। बस आपको पानी से अपने हाथों को अच्छे से गीला करना है, तब ये बैटर हाथ में चिपकेगा नहीं। तीन वड़े मैं एक साथ छान रही हूँ, तो इसे भी हम डाल देंगे। यहाँ पे हम मीडियम आंच में इसे छानेंगे। तेज़ आंच में ये जल्दी लाल हो जाएगा और अंदर से पकेगा नहीं। शुरुआत के दो तीन मिनट हम आंच मीडियम रखेंगे ताकि ये अंदर से भी पक जाए अच्छे से। और लास्ट में आप आंच तेज़ कर सकते हैं ताकि इसमें अच्छा लाल कलर आ जाए। इसे पलट कर भी हम पका लेंगे। टोटल पाँच से सात मिनट लगेंगे आपको एक ट्रिप निकालने में। तो आप देख सकते हैं ये अच्छा सा लाल हो गया है। उलट पलट कर भी इसे अच्छे से पका लेंगे। वड़े में अच्छा कलर आ गया है। अब हम इसे निकाल लेंगे। बहुत ही crispy vada हुआ है हमारा। इस वड़े को आप सांभर और चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। चटनी की रेसिपी अगर आप ढूंढ रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन में ज़रूर देखिएगा एक बार। इस इजी रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट में बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा।
आप अगर मेरे वीडियोस पहली बार देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.